1, 2, 2 लिख चुके हैं आज मैं आपको 3 लिखना सिखा भी 3 कैसे लिखते हैं देखो 3 कैसे लिखना है आपके नमबर बुक में एसे एसे डट डट है तो आपको उसको धीरे दीरे जोडना है यह जोड़ने से यह 3 बन जाएगा इसे लोट लोट है तो आको यह धीरे धीर उसको जोड़ना है यह 3 एसे डौट है और ये डौट है जो इसको आपको जोड़ना है यह जोड़ने से ठीग उड़ने से ठीट लिखते हैं और आपको नमबर बूप में नमबर बूक पेच नमबर सेबन में थ्री है तो आपको ये बिंदी को जोड़ना है इसको जोड़ने से ये थ्री और आपको ये बिंदी जोड़ने के टाइम में थ्री थ्री पोल के लिखना है ये से ये से थ्री लिखना है ये है थ्री और बच्चों ये उपर टीक्चर है ये फिश, ये फ्लावार, कौप, कैप, पोकेट और ये है एपल तो आपको क्या कारना है जो जो पिक्चर 3 है तो उसमें हम एससे लाइन बनाएंगे देखो ये फिश कितने हैं देखो यह फ्लावार कॉप अपेपर एक्न और कहसे हैं योग पिकट्र होगा हम उसमें लाइन बनाएगा, काउंट करते हैं यह वन फ्लावार नहीं पनाएगा, क्योंकि जो पिक्टर 3 होगा हम उसमें लाइन बनाएंगे तो कप को काउंट करते हैं वान टू थ्री यह कप थ्री कप से तो यहां पर थ्री लिखा है तो यह कप से यहां पर थ्री को लाइन बनाना है आपको अभी एपल का काउंट कर रहें हैं देखो वान टू थ्री फोर फोर से हम काउंट लाइन नहीं बनाएंगे यहाँ पर 3 है तो हम 3 को 4 से लाइन नहीं बनाएंगे और यह bucket कितने bucket हैं 1 bucket तो यहाँ पर भी हम लाइन नहीं बनाएंगे और यह keypes का count करती हूं देखो 1 2 3 3 caps है और यह ring में 3 है तो हम square line बना रहे हैं ऐसे आपको भी आपके book में यह picture को count करके जहां पर भी थ्री पिक्चर्स होगा एसे लाइन बनाना है ओके बंचो